हेलो गाइस, दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं आप लोग बिहार में न्यू बिजली कनेक्शन के लिए आवेदन कैसे कर सकते हैं। अगर आपको भी नया कनेक्शन चाहिए, बिजली कनेक्शन चाहिए, तो कैसे आपको आवेदन करना है, ऑनलाइन आवेदन करके मैं आपको बताऊंगा। बट अगर आप लोग सिर्फ ये देख के चले जाइएगा कि आवेदन कैसे करना है तो आप लोग के घर पे बिजली कनेक्शन नहीं लगेगा, मैं आपको गारंटी के साथ बोल देता हूँ। क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा यूनिक तरीका बताने वाला हूँ, आवेदन करने के बाद आपको क्या करना होगा वो मैं आपको बताने वाला हूँ, जो कि आप लोग वो फॉलो कर लेते हैं तो बड़ी आसानी से आप लोग का बिजली कनेक्शन आपके घर में महज सात या दस दिन के अंदर लग जाएगा। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट मैसेज है। मैसेज ये है कि बिहार में दो वेबसाइट है, एक NBPDCL है, एक SBPDCL है। मतलब बिहार में दो कंपनी जो है वो बिजली प्रोवाइड करती है। तो आप लोग अगर नॉर्थ बिहार से आते हैं तो अलग वेबसाइट है, साउथ बिहार से आते हैं तो अलग वेबसाइट है। दोस्तों ऑनलाइन आवेदन मैं आप लोग को मोबाइल से करके बताने वाला हूं। उससे पहले आप लोग चेक कर लीजिए, ये है साउथ बिहार, देख सकते हैं south Bihar power distributor company. तो इतना डिस्ट्रिक्ट जो है वो साउथ बिहार से आता है, मतलब इतना एरिया जो साउथ बिहार के एरिया में आता है। उसके बाद ये देख सकते हैं, और मैं आपको दिखा देता हूँ, तो एक नॉर्थ बिहार वाला भी दोस्तों देख सकते हो, ये है north Bihar power distributor company, इसका ये लोगो है। और इतना एरिया जो है देख सकते हैं, ये सभी एरिया, ये सभी एरिया इस क्षेत्र में आता है। अब देखिए ये दोनों वेबसाइट है इसका, एक देख सकते हैं ये है south Bihar power distributor company का वेबसाइट, और ये है देख सकते हैं north Bihar power distributor company का वेबसाइट। दोनों का वेबसाइट देख सकते हो सेम सेम है, देख सकते हो, थोड़ा बहुत ही अंतर इसमें आपको देखने को मिलेगा। दोनों वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, आप लोग चेक कर लीजिए। अगर आप लोग इस एरिया से आते हैं साउथ बिहार से तो आप लोग का ये वेबसाइट है, अगर आप लोग नॉर्थ बिहार से इस एरिया से आते हैं तो आप लोग का ये वेबसाइट है। दोनों वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग चेक कर लीजिए। अब मैं आपको मोबाइल फ़ोन पे जाता हूँ, आपको आवेदन करके बताता हूँ। चलिए दोस्तों हम लोग आ चुके हैं मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पे। आपको दोनों वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। दोनों वेबसाइट पर दोनों एरिया का सेम प्रोसेस है, मैं आपको एक करके बता रहा हूँ। तो सबसे पहले आप लोग मोबाइल फ़ोन पे आने के बाद आपको जूम कर लेना है। जूम करने के बाद इस साइड आना है और यहाँ पर देखिएगा तो आप लोग को एक ऑप्शन दिखाता है न्यू कनेक्शन का। आप लोग देख लीजिए यहाँ पर दिखाता है न्यू कनेक्शन का, आप लोग को इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक कीजिएगा दो ऑप्शन आता है, तो यहाँ पर आप लोग को ऑप्शन दिखाता है न्यू कनेक्शन सर्विस का, देख सकते हैं न्यू सर्विस कनेक्शन का, आप लोग इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुलेगा, मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर आप लोग को डालना है अपना मोबाइल नंबर, यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है। यहाँ से आप लोग को अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो देखिएगा इतना ही डिस्ट्रिक्ट जो है वो इस एरिया में आ रहा है। आप लोग को अपना जो है डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर जो है जनरेट ओटीपी का ऑप्शन दिखाता है, आप लोग को यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देते हैं तो आप लोग को कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुल जाता है, आपकी मोबाइल फ़ोन पर ओटीपी भी भेजा जाता है। उसके बाद आप लोग को देख सकते हैं ये ओटीपी आ चुका है यहाँ पर मेरे मोबाइल फ़ोन पे।
उसके बाद मैं आपको एक एक करके जूम करके बता रहा हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को जो ओटीपी आपके मोबाइल फ़ोन पर गया है वो ओटीपी यहाँ पर डालना है। उसके बाद नीचे आना है, यहाँ पर आप लोग को कनेक्शन डिटेल में आना है, यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग को एलटी सेलेक्ट कर लेना है। एलटी आप लोग को सेलेक्ट होगा। अब यहाँ पर ऊपर में एक ऑप्शन दिखाता है कनेक्शन टाइप का, ये मैं छोड़ दिया हूँ, यहाँ पर देख सकते हो ये वाला, इस पर क्लिक कीजिएगा तो बहुत सारा ऑप्शन है। अगर आप लोग अपने घर के लिए कनेक्शन ले रहे हैं तो आप लोग को डोमेस्टिक ही रहने देना है। अगर आप लोग किसी बिजनेस के लिए, बिजनेस पर्पस के लिए ले रहे हैं तो इंडस्ट्रियल सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आप लोग दुकान के लिए ले रहे हैं तो कमर्शियल सेलेक्ट कीजिएगा। तो आप अपने अनुसार सेलेक्ट कर लीजिएगा, मैं डोमेस्टिक ही रहने देता हूँ। उसके बाद डोमेस्टिक सेलेक्ट करने के बाद आप लोग को यहाँ पर एल टी सेलेक्ट कर लेना है कनेक्शन टाइप में। उसके बाद नीचे आना है, आप लोग को कॉन्टैक्ट डिटेल में मोबाइल नंबर तो पहले से ही रहेगा। आप लोग को यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डाल देना है। आप छोड़ भी सकते हैं, ईमेल आईडी नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आप लोग को आना है नीचे। नीचे आने के बाद यहाँ पर आप लोग को तीसरा नंबर में एड्रेस डालना है। देख सकते हैं एड्रेस यहाँ पर डालने का ऑप्शन मिलता है, तो एड्रेस में आप लोग को हाउस नंबर डाल देना है, पता है तो डाल दीजिए। उसके बाद यहाँ पर आप लोग को अपना एड्रेस पूरा डाल देना है। एड्रेस में देख सकते हैं कोई खास एड्रेस नहीं है, देखिए बहुत सारा एड्रेस दिया हुआ है। एड्रेस लाइन वन है, लाइन टू है, लाइन थ्री है, तो ये मैंडेटरी नहीं है। जिसपे ये वाला बिंदा है ना बहुत, ये वाला है, देखिए यहाँ पर जो दिया है ये वाला देख सकते हैं, यही मैंडेटरी है। तो यहाँ पर आप लोग को अपना गांव का नाम डाल देना है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग को अपना पिन कोड नंबर डाल देना है। यहाँ पर आप लोग को अपना सिटी सेलेक्ट कर लेना है, जो आपका डिस्ट्रिक्ट है, जो आपका सिटी होगा वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद नीचे आपको आना है, आपका डिस्ट्रिक्ट तो ऑलरेडी सेलेक्ट रहेगा, ऊपर मैं सेलेक्ट कर चुका हूँ। उसके बाद आप लोग को एक एक करके पहले ब्लॉक सेलेक्ट कर लेना है, पंचायत सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद आपके गाँव का पूरा डिटेल आ जाएगा। डिवीजन सेलेक्ट कर लेना है, सब डिवीजन सेलेक्ट कर लेना है, सेक्शन सेलेक्ट कर लेना है, ट्रैफिक सेलेक्ट कर लेना है, फेस सेलेक्ट कर लेना है, और उसके बाद आपको लोड सेलेक्ट करना है। एक एक करके मैं आपको सेलेक्ट करके दिखाता हूँ। एक एक करके मैं आपको, जैसे मैं यहाँ पर एक खगड़िया सेलेक्ट कर लिया हूँ, पंचायत में देख सकते हैं बहुत सारा पंचायत आ गया, मैं एक सेलेक्ट कर लिया हूँ। इस तरीके से आपको आपका विलेज दिख जाएगा। Division, sub division, section automatic ये तीनों आ जाएगा। टैरिफ में आना है, टैरिफ में आने के बाद यहाँ पर आपको यहाँ पर दो तीन ऑप्शन दिखाता है। तो अगर आप लोग घर के लिए ले रहे हैं कनेक्शन तो आप लोग को simple D S one D select कर लेना है, ये वाला सिंपल मैं आपको बता रहा हूँ। अगर इंडस्ट्रियल के लिए ले रहे हैं तो आप लोग एक बार संपर्क कर लीजिए, बात कर लीजिए, लेकिन आपको डी एस थ्री डी में सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर आपको D S one D select कर लेना है। टैरिफ में फेज में आना है, सिंगल फेज आपको लेना है, घर के लिए सिंगल फेज ही लेता लिया जाता है, सिंगल फेज सेलेक्ट कीजिए। लोड में आना है, लोड में आप लोग को यहाँ पर जो है वन, वन सेलेक्ट कर लेना है। वन ही आप लोग का वन किलो वाट का जो है आप लोग के घर में जो है आ, लोड लगता है घर में, घर के लिए काफ़ी होता है। जो मैं आपको बता रहा हूँ वही आपको करना है। इतना कुछ करने के बाद आप लोग को नीचे आना है। आने के बाद यहाँ पर देखिएगा तो सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर अप्लीकेट का जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। जेंडर पे क्लिक कीजिए, मेल फीमेल जो आवेदन कर रहे हैं उसका यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं जिसके नाम से आप आवेदन कर रहे हैं उसका नाम डालना है, उसके पिताजी या हस्बैंड का नाम डालना है।
और नीचे में आपको पांचवा नंबर में एक आइडेंटिटी प्रूफ मांगा जाएगा, जिसमें आप लोग को बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है। आप देख सकते हैं इतना कुछ डाल सकते हैं, पैन कार्ड, आधार कार्ड, मतदान पत्र, ड्राइविंग लाइसेंस, कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैं आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप लोग को जो आधार कार्ड को अपलोड कर देना है चूज फाइल पे क्लिक करके। आधार कार्ड आप लोग जो बनाइएगा तो जेपीईजी फॉर्मेट में होना चाहिए और 500 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद फिर से आप लोग को एड्रेस प्रूफ मांगा जाएगा। एड्रेस प्रूफ में आप लोग फिर से आप लोग जो है पासपोर्ट कुछ भी दे सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ तो ये सभी डॉक्यूमेंट आप लोग एड्रेस प्रूफ प्रूफ के रूप में दे सकते हैं। जैसे मैं राशन कार्ड सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आप लोग को राशन कार्ड को अपलोड कर देना है, फ्रंट साइड का, बैक साइड का। राशन कार्ड का एक ही साइज होता है, दोनों साइड दोनों में एक ही सेलेक्ट करके डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसके बाद आपको नीचे आना है। सातवां नंबर में आपको पूछा जाता है फोटो डालने के लिए, तो यहाँ पर आप लोग को अप्लीकेंट का जिसके नाम से आप आवेदन कर रहे हैं उसका फोटो डाल देना है। फोटो डालने के बाद यहाँ पर आप लोग को आठवां और नौवां जो ऑप्शन दिया रहा है, यहाँ पर आप लोग को ज़मीन का रसीद अपलोड करना है, फर्स्ट पेज सेकेंड पेज। अगर आपके घर का ज़मीन का रसीद है तो है तो कोई दिक्कत नहीं आ, कोई दिक्कत नहीं है, अपलोड कर दीजिए। अगर आपके घर का ज़मीन का रसीद नहीं है, आप रेंट पे रह रहे हैं तो रेंट का एग्रीमेंट बनाकर आप लोग अपलोड कर सकते हैं। कोर्ट में जाकर एग्रीमेंट आप लोग बना सकते हैं, या आप लोग का जो एग्रीमेंट बनता है उसमें आप लोग आवेदन कर सकते हैं। किसी का इंडस्ट्रियल एरिया है, इंडस्ट्री के लिए ले रहे हैं तो वहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, आप लोग संपर्क एक बार कर सकते हैं। तो ये सभी डिटेल आपको डालना है। उसके बाद आपको सिंपल देख सकते हैं नीचे में सबमिट का ऑप्शन दिखाता है, यहाँ पर सिंपल सबमिट पे क्लिक करना है। आप लोग को एक जो है रिक्वेस्ट नंबर जनरेट होता है, उसे आप लोग को अपने पास रख लेना है। बस आपको कुछ नहीं, पीडीएफ वगैरह कुछ भी रिसीविंग डाउनलोड नहीं होगा, आप लोग को एक रिक्वेस्ट नंबर जनरेट होगा, आप लोग को वो रख लेना है। जैसे आप लोग रिक्वेस्ट नंबर जनरेट हो जाता है तो नियम कहता है कि आप लोग का सात दिन के अंदर ऑटोमेटिक मीटर लग जाएगा, आपके घर पे आएगा और लगा देगा। बट ऐसा कुछ नहीं होता है, आपके घर पे मीटर नहीं लगेगा। आपको पता है बिहार है, बिहार में सब कुछ संभव है, लेकिन सही काम संभव नहीं है। तो इसलिए अब आपको क्या करना होगा, अब आपको क्या करना होगा, जो आपके एरिया में बिजली का जो काम करता है, चाहे वो मीटर लगाता हो या रीडिंग करने के लिए आता हो या कुछ भी, चाहे कोई भी काम करता हो बिजली विभाग में, तो उससे आप लोग को संपर्क करना है। थोड़ा बहुत आप लोग का खर्चा पानी देना है, वो आपका काम कर देंगे। वो आप लोग का रिक्वेस्ट नंबर लेंगे, वहाँ पर आपको जो ऑफिस में जाकर जमा करेंगे और मीटर आपके घर पे लगा देंगे। तो इस तरीके से आप लोग के घर पे मीटर लग जाएगा। लेकिन आपको ध्यान रखना है, आवेदन करने के बाद आपको बैठे नहीं रहना है, आपको इतना काम जरूर करना है। तो बस इस तरीके से आप लोग कर लीजिएगा, आपके घर में बिजली का कनेक्शन फ्री ऑफ कॉस्ट लग जाएगा। एक दो सौ रुपया आपको खर्चा पानी लगेगा, आपका हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।